विनोद बंसल जी बार बार यही आरोप लगते हैं कि मुस्लिम विरोधी राजनीति करते हैं, हर बार जब भी कार्रवाई होती है मुसलमानों के विरोध होती है।
देखिए, राजनीति करने वालों को तो राजनीति करनी है, मैं उस बारे में नहीं जाऊंगा कि बीजेपी क्या कर रही है और समाजवादी पार्टी क्या कर रही है, लेकिन अजीज अजीज खान जी की बड़ी अजीब बात है कि जब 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 जिहादी हमारे भगवा ध्वज को फाड़ करके फेंकते हैं, जब जिहादी पत्थर बरसाते हैं, तब इनके मुंह में से एक शब्द भी नहीं निकलता, और जैसे ही किसी को गोली लगती है तो, तो बिलबिला के इनके आंसू निकल आते हैं। ये ये जो है ना, ये जो कांग्रेस की और जो समाजवादी की जो नमाजवादी सोच है ना, इससे कब बाहर निकलेंगे मुझे समझ में नहीं आता। जब हिंदुओं पर प्रहार होते हैं तब इनको पता नहीं कहाँ सांप सांप सूंघ जाता है, तब एक शब्द इनके मुंह में से नहीं निकलता। लॉ एंड ऑर्डर और प्रशासन, शासन, सरकार, ये सबको तो कोसेंगे, लेकिन इनके मुंह में से एक शब्द उनको उन जिहादियों के लिए नहीं निकलता कि आखिरकार क्यों वो उसके शांतिपूर्ण चल रही यात्रा पर पथराव किया गया और अपना उसको झंडा फाड़ा गया, उस पर क्यों रोका गया और उसको क्यों मारपीट की गई और क्यों जो है ऐसी स्थितियां परिस्थिति निर्माण हुई कि एक व्यक्ति को तुमने अगर मान लो ऊपर चढ़ भी गया, मान लो उसने आपने मेरे भगवा को फाड़ के फेंक दिया और उसके बाद मैंने अगर आपका हरा झंडा उतार दिया तो क्या अर्थ ये हो गया कि आप मेरी जान ले लेंगे, आप मेरे नाखून खींचेंगे, आप मुझे नृशंस हत्या कर देंगे, आप मेरी मॉब लिंचिंग करेंगे?
हम्म।
क्या ये अधिकार है उनको मिल जाता है क्या? ये बात बड़ी गंभीर है। लेकिन अभी तक चुप थे ये, जैसे ही गोली लगी ये सारे के सारे बिल से बाहर निकल के आ गए।
हम्म।
ये इनका पुराना डीएनए है, ये पुराना तरीका है इनका।
हम्म।
लेकिन मुझे समझ में नहीं आता आखिरकार ये जो नमाजवादी सोच है कब भारत से बाहर निकलेगी, आखिरकार कब ये भारत के लिए, भारतीयता के लिए, मानवता के लिए, कभी हिंदुत्व के लिए भी शायद सोच पाए।
हम्म।
ये बड़ा ताज्जुब का विषय है। मैं ये कहना चाहता हूँ, देखिए कि हिंदुओं का त्योहार ही क्यों आखिरकार बार बार अटैक होते हैं।
ठीक है। हम्म।
मैं अभी ये कहना चाहता हूँ, देखिए आपके चैनल के माध्यम से एक बात बड़ी एक्सपोज करना चाहता हूँ। सिर्फ 2024 के अभी पिछले 9-10 महीनों में ही अभी 100 से ज्यादा घटनाएं ऐसी घट चुकी हैं जबकि हमारे तीर्थ त्योहारों पर, हमारे यात्राओं, धार्मिक यात्राओं पर हमले हुए और हमले भी नृशंस हमले हुए, कई लोगों की जान जा चुकी।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब जान जाती है हिंदू की, जब मारने वाला कोई जिहादी होता है तो सारे के सारे लोगों को सांप सूंघ जाता है।
ठीक है।
लेकिन जैसे कोई कार्रवाई होती है तो बिल में से निकल के बाहर आ जाते हैं।
हम्म। हम्म।
ये तो तरीका ठीक नहीं है ना जी। आखिरकार हिंदू समाज कब तक एक तरफा सहिष्णुता का शिकार होता रहेगा?
ठीक है।
आखिरकार कब तक ये ये जो शांतिपूर्ण सहिष्णुता की बात करने वाले लोग जो है ना उस राह पर आ पाएंगे?
हम्म।
ये आप देखिए कि हिंदुओं की
ठीक है, मैं जवाब वारिस पठान जी से ले लेती हूँ। ठीक है विनोद जी, वारिस पठान जी, क्यों हर बार जैसे वो सवाल उठा रहे हैं विनोद बंसल कि हिंदुओं की जो भी यात्राएं होती हैं, जो भी समागम होते हैं, उस पर क्यों अटैक बार बार होते हैं, और बार बार ये सवाल उठ रहे हैं कि बुलडोजर एक्शन वहां पर क्योंकि लाल निशान लगे हुए हैं, लेकिन बुलडोजर एक्शन जो हो रहा है वहां पर ऐसा तो नहीं कि सिर्फ मुसलमानों के घर पर हो रहा है, वहां पर तो उसमें हिंदुओं में के भी घर है, बल्कि अब्दुल हमीद के घर जो बगल वाला घर है वो पंडित का घर है।
देखिए गोनिका जी, मैं आपकी हर बात का जवाब दूंगा, ये, लेकिन मेरे आपसे इल्तिजा रिक्वेस्ट है कि जितना टाइम आपने दूसरे प्रवक्ताओं को दिया था अनइंटरप्टेड, उतना मुझे अगर आप टाइम देंगे तो मैं बोलूँगा, वरना मैं बैठ के सुनूंगा सबकी बातें।
बोले वारिस, बोलिए।
ठीक है, देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि देश संविधान से चलेगा, कायदे कानून से चलेगा, रूल ऑफ लॉ से चलेगा, ना कि जो योगी की ये ठोक डालूंगा वाली पॉलिसी है उससे चलेगा, या कि ये बुलडोजर वाली जो पॉलिटिक्स है उससे चलेगा। अब देखिए इस जो बहराइच का इंसिडेंस है उसमें जो ram gopal mishra के साथ हुआ उसका सबसे पहले हमने कंडम किया था, कंडेमनेशन किया था कि किसी को भी किसी की जान लेने का अधिकार नहीं है, किसी को गोली मारने का अधिकार नहीं है। अगर वो आपकी छत पे चढ़ा था, झंडा निकाला था, दूसरा झंडा लगा रहा था, पुलिस प्रशासन है वो उसकी तहकीकात करेगा, उनको अरेस्ट करेगा, कानूनी सजा देगा। मगर पुलिस प्रशासन वहाँ टोटल फेल हो चुका था। पुलिस खड़ी थी, प्रशासन का इंटेलिजेंस फेलियर था, क्या था पता नहीं, वो भी इंक्वायरी का विषय है। बात नंबर दो, जो सरफराज की बहन है रुखसार, उसने एक वीडियो जाहिर किया था जो पूरी तरफ मीडिया के अंदर, सोशल मीडिया में वायरल है। उसने कहा था कि चार बजे के करीब एसटीएफ यूपी के लोग आए थे हमारे घर से और उनके जो अब्दुल हमीद पिता है, उनका भाई सरफराज है और एक को उठा के ले गए। अब वो उन्होंने कहा कि कहाँ ले गए, किधर ले गए, कौन से पुलिस स्टेशन में ले गए, उनको पता नहीं, कुछ खबर नहीं है। अब उन्होंने और एक स्टेटमेंट जाहिर किया है कि उनका एक पति और उनका देवर, उनको भी पुलिस ले गई है, उनका भी कोई पता ठिकाना है नहीं। अब दो जन को गोली लगती है, पुलिस बोलता है हमने उनको भाग रहे थे, पहले बताया उन्होंने कि वो नेपाल भाग रहे थे, फिर बताया कि उनके पास गन था, फिर इस तरह से एक ऐसा वीडियो बनाया जा रहा है कि पुलिस उनको पकड़ के लेके जा रही है गले में हाथ डाल के, और वो अपना बयान दे रहे हैं। अब एक पिक्चर की तरह एक स्क्रिप्टेड सारी चीजें हमको दिख रही थी। अब कोर्ट है, कचहरी है, सब उसकी इंक्वायरी करेगी। लेकिन बात नंबर तीन ये है कि अभी जो बुलडोजर की आपने बात की कि लाल मार्क लगा दिया, आप ही के चैनल के माध्यम से मैं देख रहा था कि घर के बाहर बाल मार्क, सुप्रीम कोर्ट ने अभी एक आदेश दिया है पूरे देश के लिए कि अगर एक व्यक्ति कन्विक्ट भी है, उसको सजा हो भी गई है, तभी भी आप उसके घर को बुलडोजर से नहीं उड़ा सकते, क्योंकि लॉ ये है एक इंसान की सजा व्यक्ति को मिलेगी, उसके पूरे परिवार वालों को, उसके घर वालों को आप सजा नहीं दे सकते। तो ये असंवैधानिक चीजें जो उत्तर प्रदेश में हो रही है, हम इसके खिलाफ आवाज उठाते हैं कि आप सुप्रीम कोर्ट के भी जजमेंट को नहीं मानेंगे, सुप्रीम कोर्ट के भी आदेश को ये लोग नहीं मांगेंगे, तो किस चीज के आदेश को मानेंगे।
बड़ा दर्द होता है अपराधियों के साथ सजा।
अब बात नंबर तीन, यहां पर एक बैठे बंसल साहब ने कहा कि इतना उसको मारा, उसके नाखून निकाल दिए, उसको ये किया। बंसल साहब, आप पोस्टमार्टम रिपोर्ट थोड़ा पढ़ लीजिए।
जो पहले भी अफवाहें उड़ी थी इस तरह की, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में साफ साफ कहा है कि इस तरह का कुछ ऐसा नाखून ना उखाड़े थे ना कुछ किया था, मगर ये ऐसा चल रहा है, एक भ्रम फैलाया जा रहा है, एक डर फैला जा रहा है कि भाई हिंदू मुसलमान, देखो मुसलमानों ने इतनी ज्यादती कर दी, हिंदुओं को इस तरह से मारा। ये नफरत फैलाकर
उन्होंने ये भी कहा कि नहीं मारा।
ठीक
बीजेपी सिर्फ अपनी सत्ता की रोटी सेकना चाहती है।
पोस्टमार्टम रिपोर्ट ये भी कह रही है कि
ठीक है,
बात नंबर चार ये है कि अब इन्होंने कहा कि क्या कोई मुस्लिम एरिया है, शहजाद पूनावाला साहब यहाँ बैठे हैं,
इसको मारा नहीं है। नहीं मारा तो है ना
हाँ
शहजाद पूनावाला साहब ने कहा कि नहीं एरिया ना मुसलमान का है, ना एरिया हिंदुओं का है, ना सरदार का है, ना क्रिश्चियनों का है, देश सबका है। लेकिन अगर आप बताइए किसी के घर के पास, किसी के मस्जिद के बाहर आप जाएंगे, किसी की मस्जिद के बाहर जाके आप लाउड म्यूजिक बजाएंगे, डीजे बजाएंगे और वहां पर आप गालियां
ठीक, हम्म
तो हम तो मारेंगे।
देंगे, मुल्ले काटे जाएंगे, और मैं अल्फाज नहीं इस्तेमाल करता हूं, इस इस तरह के वहां पर अल्फाज इस्तेमाल करोगे तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हो?
आप मारा हुआ। अरे कैसे कैसी बात करो, किसने बोला? मैं प्रूफ पर पूछना चाहता हूँ।
अब आप मुझे बताइए, हमारा ईद मिलाद का जुलूस निकला,
चलिए,
देखिए एक्सपेक्ट, देखिए ठीक है, देखिए जान तो नहीं किसी की ली जा सकती, ठीक है,
लाखों लोग रस्तों पे गए, सड़कों पे गए, क्या किसी ने किसी के मंदिर पे जाके डीजे बजाया या किसी के मंदिर पे जाकर भगवा
अभी इन्होंने काफी सारे पॉइंट बोले, मुझे भी जवाब
ठीक है
निकाल के
देने का थोड़ा अवसर
वारिस,
हरा झंडा लगवाया?
मिले।
ऐसी फालतू की बात उनका बात
नहीं लगवाया। अगर लगवाएगा तो भी गलत है।
एक एक करके
इनको
मैं चाहता हूं कानून कायदे का
प्लीज, डिस्टर्बेंस ना हो।
ठीक है वारिस जी,
पालन हो, हर एक इंसान को उसको
एक नेशनल टीवी चैनल पर बैठ
ठीक है।
मानना चाहिए, मानना
करके
विनोद जी बीच बीच में नहीं
पड़ेगा।
आपने
ऐसे आवाज आएगी
कोई
किसने की बात नहीं है,
नहीं,
अपने हाथ में कायदा कानून नहीं ले सकता
हमारी संस्कृति नहीं है राजनीति की।
एक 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 वक्त पे एक ही
और ये
ये आपकी
शख्स बोल पाएगा।
भड़काने की, झूठ फैलाने की
संस्कृति हो सकती है राजनीति
ठीक है
राजनीति नहीं करना चाहिए।
हमारी नहीं है।
वारिस जी, मैंने आपकी बात सुन ली, आपने जितना वक्त मांगा मैंने आपको दे दिया।